Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटी छोटी स्टोरीज, paragraph, essay मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं, साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो यस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है rakshabandhan के ऊपर। काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि rakshabandhan टॉपिक भी शेयर किया जाए। सो यस, आज इसमें जितने भी हम सेंटेंस देखने वाले हैं प्रेजेंट टेंस के रहेंगे, हैज़ और हैव का हम यूज़ देखेंगे, कुछ एक्टिव पैसिव वॉइस के जो हमारे सेंटेंसेस रहते हैं वो भी देखने को मिलेंगे। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। As we all know, siblings carry a special place in our hearts. As जैसा कि, we all know, we means हम, ऑल नो सभी जानते हैं, जैसा कि हम सभी जानते हैं, सिबलिंग्स, सिबलिंग्स यानी कि बहन भाई जो एक ही मम्मी पापा के बच्चे होते हैं वो, कैरी मीन्स रखते हैं, अ स्पेशल प्लेस एक विशेष स्थान रखते हैं, in our hearts, in means में, आवर मीन्स हमारे, हार्ट्स यानी कि दिलों में। तो सिंपली सेंटेंस को हम कैसे रीड करेंगे, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भाई बहन हमारे दिलों में एक विशेष स्थान रखते हैं। हाउएवर हालांकि, the particular bond of a brother and sister is very unique. हालांकि the particular bond, particular means विशेष, बॉन्ड मीन्स बंधन, of a brother and sister, of का मतलब होता है काकी के, अ ब्रदर एंड सिस्टर एक भाई और बहन का, इज मीन्स है वेरी यूनिक बहुत अनोखा है। तो सिंपली आपको लग रहा हो यहाँ पे ब्रदर एंड सिस्टर के साथ में आपको आर का यूज़ करना चाहिए था, बट यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट क्या है, पर्टिकुलर बॉन्ड। ये हमारे एक्टिव पैसिव जो सेंटेंसेस होते हैं उसका पैसिव सेंटेंस है, ठीक है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है हमारा, पर्टिकुलर बॉन्ड, और हमने यहाँ पे ब्रदर एंड सिस्टर को क्या है, अदर्स की तरह यूज़ किया है, ठीक है। सो यहाँ पर क्या बताया गया है कि एक जो रिश्ता है, एक भाई और बहन का जो रिश्ता होता है, एक विशेष रिश्ता जो होता है भाई और बहन का, वो बहुत अनोखा होता है या अनोखा है। The care they have for each other, the care जो देखभाल, दे हैव वो रखते हैं या उनमें होती है। हैव का मतलब क्या होता है, होना या रखना, ठीक है। हम कहते हैं ये चीज़ मेरे पास है या मैं चीज़ रखता हूँ, तो किसी भी चीज़ का होना, दे हैव जो वो रखते हैं, द केयर जो देखभाल वो रखते हैं, for each other, for means के लिए, ईच अदर एक दूसरे के लिए, नोज नो बॉन्ड्स, नोज वो नहीं जान, मतलब नोज जानते हैं, नो बाउंड्स, बाउंड्स मतलब क्या होता है, सीमा, उसकी कोई सीमा नहीं है, उसकी कोई सीमा को नहीं जानता है, ऐसा भी इसको हम बोल सकते हैं। The love they share is beyond compare, the love जो प्यार है, दे शेयर जो बांटते हैं, is beyond compare, is means है, बियॉन्ड मीन्स परे है, वो किस चीज़ से परे है, कंपेयर, वो तुलना से परे है, जो प्यार वो बांटते हैं वो तुलना से परे है, कंपेयर करने से परे है। नो मैटर चाहे, No matter, no matter means होता है चाहे जो भी हो या चाहे, दोनों के लिए आप इसको वर्ड को यूज़ कर सकते हैं, चाहे जो भी हो या चाहे। कंपेयर मीन्स तुलना करना। सिंपली इस तरीके को सेंटेंस जो आते हैं हमारे, हमें क्या करना होता है, सिंपली बहुत ही सिंपल वे में उनको रीड करना होता है। सो नो मैटर चाहे या चाहे जो भी हो। How much they fight with one another, how much कितना भी, दे फाइट वे लड़ाई करें, ठीक है। फाइट मीन्स होता है लड़ना या लड़ाई करना। With one other another, with means साथ में, वन अनदर एक दूसरे के साथ में, चाहे कितना भी वो एक दूसरे के साथ में लड़ाई करें या झगड़ा करें, दोनों ही वर्ड्स को आप बोल सकते हैं क्योंकि दोनों का मीनिंग सेम होता है। They always stand behind them in support. They always वे हमेशा, स्टैंड खड़े रहते हैं, क्योंकि हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस आ रहा है, ऑलवेज का जो यूज़ हम करते हैं मोस्टली वहाँ पर यूज़ करते हैं, तो वो हमेशा खड़े रहते हैं, बिहाइंड पीछे, देम उनके, वो हमेशा उनके पीछे खड़े रहते हैं। In support, in support means वो हमेशा सहारे के लिए या उनके सहारे में उनके पीछे खड़े रहते हैं, उनके सपोर्ट में खड़े रहते हैं। Brothers and sisters fight with each other over trivial matters. Tribal matters क्या होता है? ट्राइबल्स मैटर्स का मतलब होता है छोटी छोटी बातें या फिर बहुत ही तुच्छ बातें, ठीक है। Brothers and sisters fight with each other, भाई और बहन, भाई और बहनें, ऐसे भी बोल सकते हैं कि भैया और बहनें जो होती हैं वो एक दूसरे के साथ लड़ाई करते हैं छोटी छोटी या तुच्छ बातों पर। मैटर्स मतलब बातों पर या मामलों पर। इन अदर वर्ड्स, दूसरे शब्दों में, इन मीन्स में, अदर मीन्स दूसरे, वर्ड्स शब्दों में। They share a bond which is full of teasing and love. They share वो बांटते हैं या वो साझा करते हैं, अ बॉन्ड एक बंधन को, विच जिसे, विच जो है, ठीक है, विच का मतलब जिसे या जिसके लिए या जो है, ऐसे वर्ड्स के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। Is full of teasing, full of मतलब भरा हुआ है, टीजिंग मतलब चिढ़ाने से, एंड लव जो भरा हुआ, ये जो वो एक रिश्ते को या एक बंधन को बांधित, बांटते हैं जो चिढ़ाने और प्यार से भरा है। Simple. Brothers and sisters help us grow. Brothers, अब देखिए यहाँ पर क्या बताया कि भाई और बहन, चाहे वो आपका भाई हो या बहन हो, हेल्प वो मदद करता है, अस ग्रो हमें बढ़ने में मदद करता है। At every stage of our life, lives, at every stage हर एक चरण में या हर एक कदम पर, ऑफ our lives हमारे जीवन के, the bond between them grows stronger. The bond जो बंधन होता है, बिटवीन बीच में, देम उनके बीच में जो बंधन होता है, ग्रोज स्ट्रॉन्गर वो मजबूती से बढ़ता है। ग्रो मीन्स बढ़ना, बड़े होना, ऐसे ही ग्रोज यानी कि वो मजबूती से बढ़ता है।
सिंपल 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 सेंटेंस है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट सेंटेंस नहीं है। तो आपको क्या करना है, मैं ये चीज़ हमेशा बोलती हूँ, प्रैक्टिस करते रहिए और ये चीज़ जब आपको बिल्कुल ईजी लगने लगेगी ना, इसका मतलब वो अपने आप से आपको चीज़ें आने लग जाएंगी। They stand with each other through thick and thin. They stand, वो खड़े रहते हैं, विथ ईच अदर एक दूसरे के साथ, थ्रू मीन्स के माध्यम से, थिक एंड थिन सुख और दुख के माध्यम से या सुख और दुख में, दोनों आप बोल सकते हैं। थ्रू का मतलब मैं भी होता है, माध्यम से भी होता है, ठीक है। वो हमेशा एक दूसरे के साथ सुख और दुख में खड़े रहते हैं। The elder brothers are very protective for of their sisters. The elder brothers, elder means बड़े, ब्रदर्स भाई, आर मीन्स है वेरी प्रोटेक्टिव, जो बड़े भाई हैं, यहाँ पे भाइयों के बारे में, ज़्यादा के बारे में बात हो रही है, इसीलिए हमने आर का यूज़ किया है। अगर एक भाई के बारे में बात हो रही होती तो हम इसका यूज़ करते। वो बहुत रक्षात्मक होते हैं, इनके वो रक्षा करने वाले होते हैं उनकी बहनों की। सिमिलरली उसी प्रकार या उसी तरीके से या वैसे ही, सिमिलरली का मतलब आप इजीली अपने आप से भी समझ सकते हो, बोलने से ही हमें समझ में आ जाता है। एल्डर सिस्टर्स, जो बड़ी बहनें होती हैं, care a lot of their younger brothers. Care वो ध्यान रखती हैं, अ लॉट ऑफ बहुत ज़्यादा, देयर उनके यंगर ब्रदर्स, यंगर मीन्स छोटे, ब्रदर्स मीन्स भाइयों का। सिमिलरली उसी प्रकार बड़ी बहनें अपने छोटे भाइयों का बहुत ध्यान रखती हैं। The youngers, the younger ones look up to their elder siblings. The younger जो छोटे होते हैं, वंस यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं, look up, look up means क्या होता है, आ, किसी की बात को सुनना या मानना, उसको फॉलो करना एक तरीके से। टू देयर एल्डर सिबलिंग्स, वो अपने बड़े बहन या बड़े भाई का, आ, की बात को मानते हैं या उनको सुनते हैं, उनको फॉलो करते हैं एक तरीके से। Rakshabandhan is all about celebrating this bond. Rakshabandhan, uh, is means है ऑल, सभी, अबाउट मतलब ऑल अबाउट मीन्स ये सभी चीज़ों के लिए है, सेलिब्रेटिंग उत्सव मनाने के लिए, दिस बॉन्ड इस, अ, बंधन का, rakshabandhan इस बंधन का, अ, उत्सव मनाने के लिए है। It is a sim, uh, symbolism, it is a symbolism, ये एक प्रतीक है of the unique and special, एक यूनिक अनोखे और स्पेशल यानी कि विशेष, विशेष, अ, रिलेशनशिप का, शेयर्ड बाय टू, रिलेशनशिप रिश्ते का, शेयर्ड जो बांटा गया है, शेयर्ड यहाँ पर थर्ड फॉर्म है हमारी, ठीक है। ये जो रिश्ता बांटा गया है by two, by two means दो के साथ, किन दो के साथ, ब्रदर एंड सिस्टर के साथ में। This day has been rightly recognized to a to have a good time and focus on this beautiful bond. This day have been rightly recognized. अब ये सेंटेंस हमारा क्या बना, ये सेंटेंस हमारा बनता है दिस डे, ये दिन, has been rightly recognized, has been यानी कि इसको बनाया गया है, राइटली ठीक से रिकॉग्नाइज्ड पहचानने के लिए, इस दिन को ठीक से पहचानने के लिए बनाया गया है। To have a good time, have means मैंने आपको बताया होने के लिए, अ गुड टाइम एक अच्छा समय होने के लिए, एंड और focus on this beautiful bond, focus ध्यान केंद्रित करने के लिए, ऑन दिस ब्यूटीफुल बॉन्ड इस सुंदर बंधन पर ध्यान केंद्रित करने के लिए और इसे ठीक से पहचानने के लिए इस दिन को बनाया गया है। किस दिन को? Rakshabandhan के दिन को। इट सर्व्स, सर्व का मतलब क्या होता है? सेवा करना। बहुत सारे वीडियोस में मैंने खुद आपको बताया, बट सर्व का मतलब कार्य करना भी होता है। तो इट सर्व्स ये कार्य करता है एज अ सिंबल, एक प्रतीक के रूप में कार्य करता है। रूप में क्यों बोला? क्योंकि यहाँ पे एज का यूज हुआ है। एज का मतलब हम क्योंकि भी बोलते हैं, सिर्फ भी बोलते हैं, ठीक है, बहुत सारे वर्ड्स के लिए यूज करते हैं। यहाँ पे हमने एज अ रूप के रूप में इसको यूज किया है। तो ये कार्य करता है प्रतीक के रूप में, ऑफ देयर लव, उनके प्यार के प्रतीक के रूप में, टुगेदरनेस, उनकी एक एकजुटता के रूप में, and confidence in each other, और एक दूसरे के ऊपर विश्वास के रूप में। तो सिंपली इस पूरे सेंटेंस को हम कैसे रीड करेंगे? यह उनकी एकजुटता के, आत्मविश्वास के और प्यार के प्रतीक के रूप में कार्य करता है। सिंपल इस तरीके से सेंटेंस को हम रीड करेंगे। आई होप ये टॉपिक आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है। कोशिश हमेशा करते रहिए, जब तक आप कोशिश करते रहोगे आप सीखते रहोगे। जिस दिन आप कोशिश करना बंद कर दोगे आप नहीं सीख पाओगे। वही चीज़ मैं भी फॉलो करती हूँ। सो, आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है जिसे आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है सिबलिंग्स। सिबलिंग्स यानी कि भाई बहन एक ही माँ बाप के, ठीक है, ये चीज़ याद रखिए। जैसे कि आप ही का, जैसे हम बोलते हैं ना सगा भाई या सगी बहन, वो सिबलिंग्स। नेक्स्ट वर्ड है हमारा पर्टिकुलर विशेष, एंड थर्ड वर्ड है हमारा रिकॉग्नाइज्ड यानी कि पहचानना। इन तीनों वर्ड से आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। आज के थ्री वर्ड हैं डिक्टेशन के। फर्स्ट है यूनिक, यूनिक। नेक्स्ट वर्ड है teasing, teasing, and third word है सिंबोलिज्म, सिंबोलिज्म। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.